उन्सान्ति कलास में आप सभी का स्वागत है आज की डेट में सिखेंगे गनी 10 परसनावले छोदो पैंट दो की दो नमर जैसा की लिखा हुआ है निमलिखित आकरें 225 बिजली उपकर्णों के परियक्षन जीवन काल घंटों में की सूचना देते हैं जीवन काल घंटों में 0 से 20, 20 से 40, 40 से 60, 60 से 80, 80 से 100, 100 से 120 बारंबरता दिया है 10, 35, 52, 61, 32, 39 उसके बाद है उपकर्णों का बहुलक जीवन काल घ्याद कीजिए यानि की बहुलक ही मांग रहे हैं बहुलक के लिए सबसे फश्ट में इसके लिए एक कोलम बनाना है यहाँ पे है जीवन काल घंटों में वहीं चीज यहाँ पे दर्सना है जीवन काल घंटों में जो है इसका एक कोलम बनाएंगे जीवन काल घंटों में घंटों में है इसके बाद एक ठो कोलम बनाएंगे यह बारंबारता है बारंबारता ही इसमें लिखना है बारम बारता आप जिस तरह से जीवन कल घंटों में यहां पर है वहीं चीज यहां पर लिखना है 0 से 20 है तो यहां पर भी लिखना है 0 से 20 उसके बाद है 20 से 40 यानि कि अंतराल लिया है 20-20 की 20 से 40 40 से 60 40 से लिया है 60 उसके बाद है उसके बाद 60 से 80 साट से 80 उसके बाद है इसके बाद यहां है 80 से 100 80 से 100 लाष्ट में है 100 से 120 एक सो से 120 तक ही लिया है यहीं तक जो यह कोलम हमको बनाना है ठीक न है आप जो इसतार का एक छोड़ में दे देना है ताकि समझने में दिकत न होगी yardım बाद 10 35 35 55 ten तो बहु लग के लिए सबसे में चीज समझने का यह चीज है the हाँ जो बारम भारता लिखिया है इसमें सबसे बरी अग़ कौन सा है जिसा कि इसमें से सबसे बढ़ी अंक, यहां पिक 507 29 it'sता है 66 66 नीचे में आत्युचिय एकड़ इस तरह से लिकार खिच लेना है समझ गये इस तरह से लिकीर हिचने के बाद इस में से जो सबसे बड़े अंख है जो सबसे बढ़े अंख है कुंसा है एकसट है एकसट को क्या चीज़ से सुचित किया जाता है इसको एफ वन से सुचित किया जाता है उससे सेम एक उपर जो सबसे बड़े अंख है उससे उपर वाले को क्या चीज़ से एफ जीरो से सुचित किया जाता है उसके नीचा वाले को एफ टू से सुचित किया जाता है इसी लेन में जो सबसे फॉष्ट में है इसको एल से सचित किया जाता है और, सबकामान लिख देंगे सबसे फॉष्ट में लिखना है F0, F0 बार अब कितना हुआ है 52 लिख देना है इसके बाद है F1, एप वान एप वान एप वान बराबर कितना है एक सर्थ एक सर्थ लिख देना है एप टू एप टू बराबर कितना है एप टू बराबर हुआ है आर्थीश तो आर्थीश लिख देना है उसके बाद है एल एल बराबर कितना हुआ है एल बराबर हुआ है साथ तो साथ लिख द अब बहुलक बराबर सबसे फश्च में सुत्र लिखना है तो बहुलक बराबर सुत्र क्या होता है बहुलक बराबर सुत्र यहाँ पे दर्सना है बहुलाक बहुलाक बराबर सुत्र होता है यहीं होता है बहुलाक बराबर सुत्र तो इसी को मान बैठा करके बनाना है फिर बटे में है बटे देना है दो है तो दो लिख देना है या हुआ कुछ हो नए तो मल्टिपल है यानि गुना काचीन है यहां पे 20 लिख देना है अब जो है यह 60 का साथ ही होगा पलस का पलस अब 61 में से 52 को घटाना है 61 में से 52 को घटाएंगे तो कितना होगा नो यह 20 जो है इसमें मल्टिप्ले करना है यह 61 कुना दो करना है तो यानि कि 2 का 2 दो दुना 1212 होगा मैनस है तो मैनस देना है मैनस मैनस दो जगा है तो मैनस मैनस क्या होता है पलस होता है आट दो दस का 0 हांसे लेक पांच तीन आठ आठ एक नो कितना होगा नबबब्य कि ये 60 का 60, पलस है, तो पलस देना है, ये 122 में से 90 को घठा देना, 122 में से 90 घठाने पर हो जाता है 32, तो कितना यहां पे लेख देना है, 32, ये 9 गुना 20 करना है, तो 9 गुना 20 करने पर हो जाता है 180 180 यह चीज यहां पर नहीं अर्जेश्ट होता है यहां पर उतार लेना है यानि कि 60 पलस यहां पर है 180 बटा 32 180 बटा 32 अब जो है 60 का 60 ही लिखना है पलस है तो पलस देना है 180 में 32 से भागा देने पर कितना आता है 5.63 यहां पलस का चीन है पलस का चीन देना है तो इसमें 65 65.63 यह हो जागा एंसर इसी तरह का और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक से जरल करें